मीडिया जगत में बीजेपी के मुखपत्रों की कमी तो है नहीं दोस्तों। हर चैनल जो भी उठाकर देख लीजिए, बीजेपी का ही महिमा मंडन कर रहा है, बीजेपी का ही गुणगान गा रहा है। तमाम बीजेपी नेताओं की तारीफ़ पूरा दिन चल रही है। तो मेरे हिसाब से या आपके हिसाब से भी अभी बीजेपी को अपना टीवी चैनल लॉन्च करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। लेकिन बीजेपी ने ऐसा किया है दोस्तों, क्योंकि बीजेपी को ऐसा लगता है कि गोदी मीडिया को तो चलिए गोदी मीडिया हमने बना ही दिया और वो तो हमारी तारीफ़ कर ही रहे हैं, लेकिन एक चैनल ज़रूर ऐसा होना चाहिए जिस पर पूरा दिन बीजेपी की तमाम योजनाओं, तमाम रणनीतियों का प्रचार प्रसार हो। और उसी योजना को साथ लेकर बीजेपी ने एक राज्य में अपना टीवी चैनल खोलने की खबर जो है दोस्तों वो वायरल कर दी है और वो जो खबर है इस वक्त हमारे सामने आ रही है, किस राज्य में टीवी चैनल खुलने वाला है, क्यों खुलने वाला है, किससे प्रेरित है, ये इस खबर में आपको बताएँगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Nation. दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2024 में होने वाले हैं, इस बात की जानकारी आपको होगी। 2023 पूरा साल विधानसभा चुनाव में जाएगा। 2023 के नतीजे 2024 के लोकसभा चुनाव के नतीजे तय करेंगे। अब जो लोकसभा चुनाव है, लोकसभा चुनाव हर राज्य में होगा, तमिलनाडु में भी होगा। तमिलनाडु में लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी पदयात्रा निकालने वाली है दोस्तों, और पदयात्रा के ज़रिए वो ये करेगी कि पदयात्रा के ज़रिए तो देखिए लोगों को साधने की कोशिश होगी ही, लेकिन वहीं पदयात्रा का प्रचार प्रसार कौन करेगा, क्योंकि तमिलनाडु में तो बीजेपी की सरकार नहीं है। इसीलिए बीजेपी ने अब नई रणनीति तैयार की है कि वो खुद का टीवी चैनल जो है वो लॉन्च करने जा रही है। और ये जो टीवी चैनल लॉन्च होगा दोस्तों, इसमें करोड़ों रुपए लगाए जाएँगे। किसकी निधि से लगाए जाएँगे ये आपको बता देते हैं। इस वक्त आपकी स्क्रीन पर वो खबर आपको दिखा रही हूं। इस खबर के मुताबिक बीजेपी अपना टीवी चैनल लॉन्च करने जा रही है। भारतीय जनता पार्टी की तमिलनाडु इकाई एक नया कदम उठाने जा रही है, जिससे इस वक्त सब आश्चर्यचकित रह गए हैं, दंग रह गए हैं। देखिए, तमिलनाडु में ये जो चैनल है ये लॉन्च होगा। केरल में पार्टी का मुखपत्र है और उस मुखपत्र का नाम है दोस्तों जन्म टीवी। इसका विस्तार करते हुए न सिर्फ केरल में ये जो चैनल है इसको चलाया जाएगा, बल्कि अब तमिलनाडु में भी इसी का विस्तार करते हुए ये जो चैनल है इसको लॉन्च किया जाएगा और इसकी घोषणा जल्द ही होने वाली है। देखिएगा कि तमाम टीवी चैनल्स अपने चैनल पर इस चैनल का महिमा मंडन या इस चैनल का प्रमोशन ज़रूर करेंगे दोस्तों, जो कि बिल्कुल नहीं हो सकता है। देखिए, करना नहीं चाहिए, क्योंकि कोई भी चैनल खुद की ही तारीफ करेगा ना, वो दूसरे चैनल की तारीफ जो कि अभी तक लॉन्च भी नहीं हुआ है उसकी तारीफ क्यों करेगा। लेकिन करनी पड़ेगी, क्योंकि बीजेपी का मुखपत्र होने वाला है ये चैनल। मुखपत्र मतलब जो पूरा दिन बीजेपी की तारीफ करे, पूरा दिन बीजेपी की महिमा मंडन करे, या फिर बीजेपी से जुड़ी तमाम रणनीतियों के बारे में जनता को बताए। उनके तमाम एंकर्स वही करेंगे दोस्तों, और उस चैनल पर वही होने वाला है। तकरीबन कितने करोड़ की लागत लगने वाली है वो भी बता देते हैं आपको। चैनल को शुरू करने के लिए पंद्रह करोड़ रुपए की लागत लगाई जाएगी। पंद्रह करोड़ रुपए। और ये जो राशि है कहाँ से जुटाई जाएगी, ये भी सुन लीजिए। ये पंद्रह करोड़ रुपए की राशि राज्य में बीजेपी और राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ यानी आरएसएस की निधि से जुटाई जाएगी। उनके जो पैसे हैं उससे जुटाई जाएगी, उसके संसाधनों का इस्तेमाल करके जुटाई जाएगी। फिलहाल चैनल के लॉन्च की तारीख जो है वो तो सुनिश्चित नहीं की गई है, लेकिन चैनल लॉन्च होने वाला है, इसकी जानकारी खुद बीजेपी के नेता ने दी है। दोस्तों, बीजेपी नेता का कहना है कि तमिल चैनल का नाम जन्म टीवी ही होगा। ये शहर के अलवरपेट में स्थित होगा और शुरुआती लागत पंद्रह करोड़ रुपए होगी। तमिलनाडु बीजेपी के प्रमुख इस परियोजना की देखरेख करेंगे। ये परियोजना बताया गया है, चैनल को लॉन्च करना परियोजना बताया जा रहा है। अन्नामलाई परियोजना की देखरेख करेंगे। इस परियोजना को इसलिए शुरू किया जा रहा है क्योंकि 14 अप्रैल 2023 से शुरू होने वाली राज्यव्यापी पदयात्रा की शुरुआत जो है दोस्तों ये होगी, जो कि बीजेपी करेगी, और इस पदयात्रा को कवरेज देने के लिए चैनल की शुरुआत की जा रही है। इस चैनल की शुरुआत इसलिए भी की जा रही है क्योंकि केरल में जन्म टीवी ने सबरीमाला विवाद जब हुआ था उसके दौरान भाजपा और आरएसएस के प्रचार प्रयासों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इसलिए बीजेपी को ऐसा लगता है कि अभी तमिलनाडु में भी लोकसभा चुनाव होने वाले हैं, उनतालीस संसदीय सीटें हैं, यानी 39 संसदीय सीटें हैं, लोकसभा सीटें, जिस पर चुनाव होगा दोस्तों। तो ऐसे में पिछले लोकसभा चुनाव में भी बीजेपी को तगड़ा झटका लगा था। इस लोकसभा चुनाव में कहीं झटका ना लगे, थोड़े बहुत सीटें तो हाथ में आ जाए, उसके लिए पंद्रह करोड़ की लागत से चैनल खड़ा किया जाने वाला है। मैं हैरान हूं इस खबर को देखकर और सुनकर, बहुत ज्यादा हैरान हूं दोस्तों, क्योंकि देखिए ऐसी पार्टी, वो पार्टी जो पहली बात तो देश की सत्ताधीन पार्टी है, देश के सत्ता में विराजमान है, शक्तिशाली पार्टी के तौर पर देखी जाती है। आप अगर उनके बारे में कुछ गलत बोलेंगे तो आपको सजा होते देर नहीं लगेगी, आपके खिलाफ मुकदमा लगते देर नहीं लगेगी। तो आ, वो पार्टी क्यों उस पार्टी को बाकी चैनलों के अलावा एक अपना नया चैनल खड़ा करने की जरूरत पड़ रही है? मैं ये बात थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, समझ नहीं पा रही हूँ। देखिए, थोड़े बहुत प्रश्न हैं मेरे दिमाग में, थोड़े बहुत सवाल हैं कि क्या राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा से गोदी मीडिया, जो कि कहीं ना कहीं कांग्रेस की तमाम खबरों पर, कांग्रेस से जुड़ी तमाम खबरों पर, भारत जोड़ो यात्रा से जुड़ी तमाम खबरों पर, राहुल गांधी से जुड़ी तमाम खबरों पर शिफ्ट होता जा रहा है, क्या उस बात का डर तो नहीं लग रहा है बीजेपी को? क्योंकि देखिए 2024 में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं और लोकसभा चुनाव से पहले तमाम गोदी मीडिया चैनल्स जो हैं वो बीजेपी का महिमा मंडन कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। लेकिन क्या बीजेपी को ऐसा लग रहा है कि राहुल गांधी के भारत जोड़ो यात्रा की वजह से गोदी मीडिया का जो मेन पॉइंट है, केंद्र बिंदु है, वो बीजेपी से हटकर कांग्रेस पर चला जाएगा या फिर दूसरी क्षेत्रीय पार्टियों पर?
क्योंकि बीजेपी लास्ट टाइम भी बहुत गंदा प्रदर्शन रहा था दोस्तों बीजेपी का, लोकसभा चुनाव की मैं बात कर रही हूँ। और अभी इस वक्त दोबारा जब लोकसभा चुनाव होने वाले हैं तो शायद बीजेपी को इस बात का डर सता रहा है कि पिछला वाला जो प्रदर्शन है, अगर वैसा ही प्रदर्शन रहा तो बड़ी किरकिरी होगी। इसके लिए अब अपना चैनल खोला जाने वाला है और अपना जो चैनल है वो मुखपत्र है पूरी तरीके से बीजेपी की ही रणनीतियों की सराहना की जाएगी उस चैनल पर, तमाम तरीके की रणनीतियां, योजनाएं बताई जाएंगी लोगों को। और यही शायद बीजेपी चाहती है कि पूरा दिन उन्हीं का जो सिलसिलेवार तरीके से उनसे जुड़ी जो खबरें हैं, पदयात्रा से जुड़ी जो खबरें होगी वो लोगों तक पहुंचाई जा सके। लेकिन फिर सवाल यह है कि उस चैनल को इतने आ, बड़ी कीमत में खड़ा करने का फ़ायदा क्या होगा? क्या बीजेपी ने इसके बारे में सोचा है? पंद्रह करोड़ की लागत दोस्तों कम नहीं होती है। पंद्रह करोड़ की लागत बीजेपी और आरएसएस के संसाधनों का इस्तेमाल करके जुटाई जाएगी। वो संसाधन क्या होंगे? वो संसाधन क्या होंगे? आप समझ सकते हैं इस बात को। ऐसी आ, कौन सी बड़ा पहाड़ जो है बीजेपी ने तोड़ लिया कि वो पंद्रह करोड़ पे, देखिए वैसे तो जब बीजेपी को इलेक्टोरल फंड मिलता है तो सबसे ज़्यादा फंड अगर किसी पार्टी को मिलता है दोस्तों तो वो बीजेपी होती है। तो देखिए वैसे पंद्रह करोड़ रुपए जुटाना तो इतना मुश्किल नहीं है, लेकिन फिर भी एक चैनल को खड़ा करने के लिए पंद्रह करोड़ रुपए जुटाए जाएंगे और पंद्रह करोड़ रुपए लगाकर चैनल को खड़ा किया जाएगा सिर्फ और सिर्फ अपनी तारीफ करवाने के लिए। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा भी शुरू है। शुरुआत में आपने देखा होगा एक भी मीडिया चैनल उनको कवरेज नहीं दे रहा था, कोई भी मीडिया चैनल कवरेज देने के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि उनको शायद लगा था कि बीजेपी जो ये दावा कर रही है कि यह ये यात्रा ज़्यादा दिनों तक नहीं चल पाएगी, शायद हमें इस यात्रा को कवर नहीं करना चाहिए, या फिर आकाओं का जो ऊपर से हथौड़ा है वो पड़ा होगा कि नहीं करना है कवर, क्योंकि कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा है तो नहीं करना है कवर। तो हो सकता है इसकी वजह से ये हुआ हो, लेकिन गोदी मीडिया ने पहले बेशक कवर ना किया हो, बाद में गोदी मीडिया पर लगातार राहुल गांधी से जुड़ी चर्चा होने लगी, भारत जोड़ो यात्रा से जुड़ी चर्चा होने लगी, अभी भी हो रही है दोस्तों। तो ज़्यादा हैरान कर देने वाला है ये कि जो मीडिया चर्चा इस वक्त राहुल गांधी की कर रहा है कि आगे जाकर वही मीडिया बीजेपी से ध्यान हटाकर वो जो चर्चा है वो कांग्रेस की तरफ शिफ्ट तो नहीं कर देगा। और शायद इसी बात का डर देखिए बीजेपी को सता रहा है। हालांकि वो भी एक डर है जो कि तमिलनाडु में लोकसभा चुनाव में बीजेपी की हार को प्रदर्शित कहीं ना कहीं कर रहा है। वो डर जो है बीजेपी में बरकरार है। पिछले चुनाव का जो डर है वो दिख रहा है यहाँ पर कि पदयात्रा को दिखाने के लिए आपको एक नया चैनल खड़ा करना पड़ रहा है। अब देखना ही होगा कि इस चैनल को लेकर बीजेपी का क्या बयान सामने आता है। अभी जो बयान सामने आया सेटिस्फाइड नहीं है, उन्होंने सिर्फ जानकारी दी है। अब इस चैनल पर क्या खबरें बनेंगी, कौन-कौन इस चैनल को आ, साम, जनता के सामने लाने की कोशिश करेगा, यानी कौन-कौन एंकर होगा, कौन रिपोर्टर होगा, ये देखने वाली बात होगी दोस्तों। वैसे तो बहुत सारे ऐसे चैनल्स हैं जो इस वक्त मुखपत्र बन चुके हैं बीजेपी के, और उसमें सिर्फ और सिर्फ एंकर साहिबा की ज़रूरत पड़ती है, बाकी ये भी हो सकता है कि रेडियो के ज़रिए भी मुखपत्र का इस्तेमाल किया जा सके। अब ऐसे में ये जो चैनल है, ये चैनल क्या भूमिका निभाएगा और तमिलनाडु में बीजेपी की साख को जमा पाएगा कि नहीं, ये देखना लाजमी होगा। बहरहाल दोस्तों, इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।